तो नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं Santosh Patil, Santosh Roofing के इस यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसे कि अभी हम काफ़ी दिन से वीडियो बना रहे हैं और उसके काफ़ी सारे रिप्लाई आ रहे हैं। अ, तो फिर मुझे एक ऐसे क्लाइंट का रिप्लाई आया जिन्होंने मुझे रिक्वेस्ट किया है कि वहाँ पे साइट विजिट करें। एक्चुअली उनका ये कहना था कि हमारा एक फैब्रिकेशन कैसे बनाना है Roof tile के लिए, उसका वीडियो उन्होंने देखा था और उसी के अकॉर्डिंगली उन्होंने एक रूफ बनाया। तो फिर जैसे उन्होंने फ़ोन किया तो ऐसे एक कुछ चीज़ें कुछ चीज़ें थी वो मैच हो गई। एक्चुअली मेरे सिटी से ही थे और काफ़ी घर से नज़दीक भी थे, तो फिर मैंने सोचा कि चलो एक बार विज़िट भी कर लेते हैं। तो फिर आज एक काम करेंगे, हम वहाँ पे जाएंगे, विज़िट करेंगे और देखेंगे कि हमारे स्पेसिफिकेशन के हिसाब से क्या उन्होंने Fabrication Structor किया है और उन्होंने स्पेसिफिक मतलब उसमें क्या-क्या यूज़ किया है या फिर उन्होंने अपने आइडिया क्या लगाई है, जो भी है आज हम प्रैक्टिकल साइट पे जाके देखेंगे। तो फ्रेंड्स, अभी हम यहाँ पे साइट पे पहुँचे हैं। देख सकते हैं यहाँ पे उन्होंने काफ़ी बढ़िया Fabrication Structor किया है। जैसे हम आए यहाँ पे तो पहले हमने यहाँ पे मेजरमेंट चेक किए कि दो राफ्टर के बीच में अंतर कितना है और दो परलिन के बीच में अंतर कितना है, जो कि दो राफ्टर के बीच में अंतर जो होना चाहिए तीन फीट से चार फीट तक, तो सबसे बढ़िया था, उसमें कोई डाउट नहीं है। उसके बाद हमने परलिन के बीच में भी जितना अंतर होना चाहिए वो भी चेक किया, तो वो बारह इंच है, जो कि मैंगलोर टाइल के हिसाब से बराबर है। उसके बाद हमने काफ़ी स्टडी किया तो उन्होंने काफ़ी बढ़िया काम किया है यहाँ पे। ये देखिए सामने की तरफ से उन्होंने पानी पट्टी भी लगाई है जो कि होनी चाहिए, और बहुत बढ़िया उन्होंने Fabrication Structor किया है। उसके बाद में हमने ये देखा कि उन्होंने जितनी भी टाइलें मंगवाई थी, मैंगलोर टाइल मंगवाई थी, उसको कलर किया था। कलर इसलिए किया था क्योंकि जनरली मैंगलोर टाइल का जो कलर आता है वो ऑरेंज टाइप में थोड़ा सा रहता है। तो फिर अभी उन्होंने क्या किया कि थोड़ा सा उसको रेडिश कलर में आ, कर दिया। अभी उन्होंने जैसे आउटसाइड से कलर किया वैसे ही बिल्कुल भी उन्होंने अंदर की तरफ से भी वैसे ही रेडिश कलर करके लिया है। ये देखिए यहाँ पे एक ग्लास टाइल कलर की जा रही है और बहुत ही बढ़िया, उनको सेम फील चाहिए था बाहर और अंदर, तो उसी के हिसाब से उन्होंने ये देखिए पूरा पेंट करके ले लिया है। अभी अभी उन्होंने हमें एक रिक्वेस्ट किया था कि वो पूरा टाइल है हमें एप्लीकेट करके देना है, तो उसके अकॉर्डिंगली हमने वो एप्लीकेशन उसका चालू कर दिया। तो अभी देखते हैं एप्लीकेशन का भी। ये देख सकते हैं यहाँ पे सूरज जी जो है वो एप्लीकेशन कर रहे हैं, काफ़ी बढ़िया एप्लीकेटर है। यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर से हम देख रहे हैं अभी, और बहुत ही आराम से ये टाइल लगा सकते हैं हम, बहुत ही ईजीली। यहाँ पे हम जनरली मैंगलोर टाइल को स्क्रू नहीं कर रहे हैं, तो इसलिए स्क्रू नहीं कर रहे क्योंकि मैंगलोर टाइल को स्क्रू करने के लिए कोई फैसिलिटी होती नहीं है। लेकिन कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे कोई विंड प्रेशर का ऐसा कोई प्रेशर नहीं है, चलो तो उसके वजह से टाइल कुछ उड़ सकता है, ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, या फिर यहाँ पे कोई पॉसिबिलिटी नहीं दिखती। हमने यहाँ पे आने के बाद वो भी सर्च किया था। तो फिर ये देखिए यहाँ पे बहुत ही बढ़िया तरीके से सूरज जी टाइल बिठा रहे हैं, ब्रेक जॉइंट कर रहे हैं, जो कि जनरली होना चाहिए वैसे ही। अगर ब्रेक जॉइंट नहीं होती है तो फिर लीकेज होने की थोड़ी सी संभावना होती है।
बहुत ही बढ़िया तरीके से ये देख देख सकते हैं आप, एप्लीकेट कर रहे हैं। काफ़ो काफ़ी लो लेवल पे ये रूफ है, तो आराम से नीचे से मटेरियल भी सप्लाई हो रहा है और ऊपर से एप्लीकेशन भी हो रहा है। जैसे कि अभी हम ऊपर से तो देख रहे थे, लेकिन अभी हम थोड़ा सा नीचे से भी देख लेंगे। ये देख सकते हैं आप सामने से कैसा उसका व्यू रहेगा। स्लोप की डिग्री भी हमने करीब चेक की थी तो करीब 22 डिग्री के आसपास है, तो वो भी एक सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट था। ये देख सकते हैं आप। अभी हम थोड़ा सा अंदर से भी देख लेंगे कि एप्लीकेशन होते वक्त अंदर से उसका क्या फील रहता है। ये देख एक देख सकते हैं आप, इंटर इंटरलॉकिंग जो है वो बहुत ही बढ़िया तरीके से हो रहा है। जनरली हम कोई भी लाइन अगर चालू करते हैं तो पहले एक दो टाइल है ना वो बिठा के देखना है, क्योंकि वो अलाइन होना बहुत ज़रूरी है। एक बार ये दो या तीन टाइल बिठा के हो गई तो वो ये अलाइन हो जाएगी और उसके बाद की टाइलें आप आराम से लगा सकते हैं। अभी इसके बाद बात आती है रिजेस की, जो कि सबसे इम्पोर्टेंट है। अभी ये टाइलें पूरी लगाने के बाद जो रिजेस है वहाँ पे टाइलें काटनी पड़ती हैं। अभी ये देखिए ग्राइंडर है, ग्राइंडर से इजीली काट दिया जाता है टाइल को। और ये जो ब्लेड है वो ग्रेनाइट कटिंग का ब्लेड रहता है, मार्केट में इजीली अवेलेबल भी हो जाता है, तो इजीली आप कट कर सकते हैं उसको। ग्रेनाइट इतना हार्ड जनरल टाइल रहता नहीं है, तो फिर ये बहुत ही इजीली कट हो जाता है। ये देख सकते हैं आप। अभी ये कटिंग होने के बाद रिजेस भी बिठा के हो गई है। रिजेस बिठाने के बाद बाजू में जो सीमेंट दिख रहा है आपको, तो उसको कलर लगाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अभी ये कलर लगाया जा रहा है। तो कुछ इस तरीके से अपना ये पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट हो गया है। अभी चलो हम अंदर से भी देख लेते हैं कि कैसा फील हो रहा है। ये देख सकते हैं अंदर से बहुत ही बढ़िया अभी दिख रहा है। ब्लैक कलर लगाया था पूरे स्ट्रक्चर को, तो बहुत ही बढ़िया दिख रहा है। तो कुछ इस तरीके से हमारा ये पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट हो गया है। बीच में ग्लास टाइल भी लगाई गई है।
मेरा नाम आकाश देशमुख है। आ, मैं मुझे पार्किंग एरिया में शेड बनाना था तो मैंने कौल बिठाने का डिसीजन लिया क्योंकि जो पतरा होता है उसका रेनी सीज़न में बहुत बारिश की वजह से आवाज़ आने का ड्रॉबैक है और समर सीज़न में गर्मी होने की वजह से कोई शेड में बैठ भी नहीं सकता तो कौल बिठाने का मैंने तय कर लिया। लेकिन कौल बिठाने का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि ज़्यादातर लोग पतरा लगवाने के कारण किसी को इस क्षेत्र का ज़्यादा नॉलेज नहीं रहता और वो स्ट्रक्चर कैसे बनाने का, पिलर के बीच में साधारण कितना अंतर होना चाहिए, ये सब मुझे भी नहीं पता था। तो मैंने यूट्यूब पे जाके सर्च किया तो मुझे ज़्यादातर फॉरेनर्स के वीडियो अपलोड दिखे।
इसमें यह दिक्कत है कि फॉरेनर्स के घरों की स्टाइल और इंडियंस लोगों के घरों की स्टाइल में काफ़ी फ़र्क होता है। मुझे Santosh Roofing के वीडियो भी दिख गए और वो वीडियो मुझे काफ़ी अच्छे ल, अच्छे लगे और बहुत बारीकियों से डिटेल में उन्होंने इन्फॉर्मेशन दे रखी थी। तो मैंने उनकी वीडियो से अपने अपने नोट्स बनाए जिसमें राफ्टर किसे कहते हैं, बार किसे कहते हैं, पिलर्स किसे कहते हैं, उसकी साइज़ क्या होनी चाहिए, उसमें अंतर क्या रखना चाहिए, ऐसे बहुत बारीकियों से उन्होंने वीडियो में बताया था और वो मुझे बहुत हेल्पफुल रहा है। बाद में जब स्ट्रक्चर बना के पूरा हो गया तो प्रॉब्लम आ गया कि कॉल बिठाने वाले वर्कर्स मिल नहीं रहे थे। मैंने दो तीन लोगों लोग जो कॉल बिठाने वाले थे उनको बुलाया तो उनके साथ बातचीत करके मुझे पता चला कि उनमें जो कॉन्फिडेंस होना चाहिए था कि हाँ भाई ये हम आपको अच्छी तरह से काम करके देंगे, लीकेज का कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। और मेन चीज़ जो है वो कॉल का कटिंग का काम, उनमें भी मुझे उन उनमें कॉन्फिडेंस नहीं दिख रहा था। तो मैंने Santosh Roofing से कांटेक्ट किया, मुझे ये प्रॉब्लम आ रही है, तो उन्होंने आके काम देखा और मुझे दो तीन सलाह भी दी और ये काम करने वाला भी वर्कर उन्होंने भेज दिया। उसने उस वर्कर ने बहुत अच्छी तरह से काम पूरा करके दिया है। संतू दादा ने भी बाद में दो तीन बार फ्री में साइट विजिट करके दिया है and he is a very down to earth person and helpful भी है।
तो फ्रेंड्स अभी हमने देखा क्लाइंट का फीडबैक क्या था और सबसे बड़ी बात है कि Mangalore Roof Tile कैसे अप्लाई करना क्या है। तो फ्रेंड्स अगर हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि और बहुत सारे ऐसे वीडियो आपको मिलते रहेंगे। और बेल आइकन पे प्रेस करना मत भूलिए। मैं Santosh Patil, Santosh Roofing के यूट्यूब चैनल पे। धन्यवाद दोस्तों।